दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर 2015 और 2019 के जेएसएससी कैंडिडेट्स को बड़ी राहत। झारखंड हाईकोर्ट ने जेएसएससी को मंगलवार को आदेश दिया कि वर्ष 2015 व 2019 में प्रकाशित विज्ञापन के आलोक में आवेदन करने वाले सभी अभ्यर्थियों को विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार इक्कीस में आवेदन की अनुमति दें। आवेदन करने की तारीख बढ़ाएं और इस आशय की जानकारी प्रेस विज्ञप्ति समाचार पत्रों में प्रकाशित कराई जाए, साथ ही वेबसाइट पर भी जारी किया जाए। अदालत ने यह भी कहा कि विज्ञापन संख्या पाँच दो हज़ार इक्कीस के तहत होने वाले नियुक्ति मामले के अंतिम परिणाम से प्रभावित होगी। अदालत ने राज्य सरकार और जेएसएससी को शपथ पत्र दायर करने का निर्देश दिया। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड में फिर बढ़ी स्कॉलरशिप आवेदन करने की समय सीमा। झारखंड राज्य और राज्य के बाहर मान्यता प्राप्त बीएड महाविद्यालयों के छात्रों व पोस्ट मैट्रिक के छात्रों को कल्याण विभाग ने पांचवी बार राहत दी है। छात्रवृत्ति आवेदन के लिए 18 फरवरी से ई कल्याण पोर्टल दोबारा चालू होगा और फिर 28 फरवरी तक आवेदन कर सकेंगे। इस संबंध में एसटी, एससी, अल्पसंख्यक एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के अपर सचिव अजय नाथ झा ने आदिवासी कल्याण आयुक्त को पत्र भेजा है। कहा गया है कि सभी आवेदन सत्यापन पंजीकरण का कार्य निर्धारित अवधि में अनिवार्य रूप से पूरा कर लें ताकि स्कॉलरशिप भुगतान की प्रक्रिया ससमय पूरा हो सके। झारखंड में 19 फरवरी तक छाए रहेंगे आंशिक बादल, लगातार हो सकती है तीन दिन तक बारिश। झारखंड के विभिन्न जिलों में मौसम के फिर करवट लेने की संभावना है। आज और 19 फरवरी को आंशिक बादल छाए रहने की संभावना जताई गई है। हालांकि 18 फरवरी को सुबह में कोहरे व धुंध के बाद मुख्य रूप से आसमान साफ साफ रहेगा, लेकिन 20 फरवरी से लेकर 22 फरवरी तक यानी तीन दिनों तक झारखंड के विभिन्न जिलों में हल्के से मध्यम दर्जे की बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। वहीं झारखंड की राजधानी रांची और आसपास में भी तीन दिन वर्षा का पूर्वानुमान है। दोस्तों, बड़ी खबर है, झारखंड के शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने अधिकारियों को लगाई फटकार। झारखंड के शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो ने बुधवार को विभागीय अधिकारियों के साथ जिले के शिक्षा अधिकारियों की जमकर फटकार लगाई। उन्होंने कई मुद्दों पर अधिकारियों से सवाल पूछे, जिसका जवाब अधिकारी नहीं दे पाए। उन्होंने स्पष्ट कहा कि झारखंड सरकार एक बच्चे पर 20 से बाईस हजार रुपये खर्च करती है, इसके बाद भी प्राइवेट विद्यालय के तरक्की कर रहे हैं। झारखंड सरकार के स्कूलों का परफॉर्मेंस नहीं के बराबर है।
शिक्षा मंत्री ने कहा कि जिलों को शिक्षा की बेहतर के लिए, बेहतरी के लिए 450 करोड़ रुपए दिए गए हैं। यह राशि वापस हो गई। ऐसे में यह साफ दिखता है कि अधिकारी से लेकर स्कूल के शिक्षक कर्मी तक में काम करने की इच्छा शक्ति नहीं है। ऐसा लग रहा है जैसे सब समय काट रहे हैं। उन्होंने बैठक में सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और प्रखंड शिक्षा पदाधिकारियों को एक माह में शिक्षा व्यवस्था दुरुस्त करने का अल्टीमेटम दिया है। दोस्तों, बड़ी खबर है, कंपोजर और सिंगर बप्पी दा के निधन पर राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने जताया शोक। देश के जाने माने कंपोजर और सिंगर बप्पी लाहिड़ी के निधन से पूरे देश मर्माहत है। देश भर से बप्पी दा की आत्मा की शांति के लिए संदेश आ रहे हैं। उनके निधन से भारतीय सिनेमा और संगीत जगत को अपूरणीय क्षति हुई है। इस बीच jharkhand से शोक संदेश की खबरें आ रही हैं। राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बप्पी दा के निधन पर गहरा शोक जताया है। उन्होंने ट्वीट, ट्विटर अकाउंट के माध्यम से बप्पी दा के परिजनों और उनके फैंस को संदेश भेजा है। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि अपनी अनूठी आवाज व शैली से संपूर्ण विश्व में विशिष्ट पहचान स्थापित करने वाले प्रख्यात गायक एवं संगीतकार बप्पी लहरी जी का निधन दुखद तथा देश एवं संगीत जगत के लिए अपूरणीय क्षति है। ईश्वर उनकी दिवंगत आत्मा को शांति एवं परिजनों और प्रशंसकों को यह दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने गायक और संगीतकार बप्पी लहरी के निधन पर दुख व्यक्त किया है। मुख्यमंत्री ने कहा, बप्पी दा हर वर्ग के लोगों के दिलों में बसते थे। दोस्तों, बड़ी खबर है, jharkhand में छात्रों का जाति प्रमाण पत्र बनवाने की नहीं होगी कोई परेशानी। jharkhand के विद्यालयों में बच्चों का जाति प्रमाण पत्र बनाया जाएगा। प्रज्ञा केंद्रों से विद्यालयों को टैग कर जाति प्रमाण पत्र निर्गत किए जाएंगे। मुख्य सचिव सुखदेव सिंह ने सभी जिलों के उपायुक्तों को इससे संबंधित निर्देश जारी कर दिए हैं। निर्देश में कहा गया है कि विशेष अभियान चलाकर स्कूलों में ही जाति प्रमाण पत्र जारी करें। मुख्य सचिव ने जाति प्रमाण पत्र निर्गत करने, राजस्व अर्जन की स्थिति, ग्रामीण विकास योजनाओं, कृषि योजनाओं, जन वितरण प्रणाली के तहत किए जा रहे कार्यों, कल्याण विभाग व सरकार आपके द्वार अभियान के तहत मिले आवेदन को निष्पादन की समीक्षा की। उन्होंने मंगलवार को सभी उपायुक्तों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करते हुए जाति प्रमाण पत्र बनाने में आने वाली कठिनाइयों को दूर करने का निर्देश दिया है।
दोस्तों, बड़ी खबर है, जेईई मेंस में बड़ा बदलाव, चार की जगह अब दो सेशन में ही आयोजित होंगी एग्जाम। संयुक्त प्रवेश परीक्षा जेईई मेंस एग्जाम तिथियां और रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया का लाखों इंजीनियरिंग उम्मीदवारों को इंतजार है। राष्ट्रीय परीक्षण agency NTA JEE mains exam के प्रशासन निकाय ने कथित तौर पर इस साल प्रयासों की संख्या में कमी की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जाम को क्रैक करने के लिए उम्मीदवारों को चार के बजाय दो अवसर दिए जाएंगे। बताया जा रहा है कि जेईई मेंस का पहला प्रयास अप्रैल मई के बीच होने वाली, जी हां, होने की संभावना है। एनटीए की ओर से अभी तक कोई आधिकारिक अपडेट नहीं आया है। JEE mains under graduate engineering पाठ्यक्रमों में प्रवेश के लिए राष्ट्रीय स्तर की इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा है। 2021 में जेईई मेंस चार सेशन फरवरी, मार्च, अप्रैल और अगस्त सितंबर में आयोजित किया जाता था। उम्मीदवारों को प्रत्येक प्रयास में उपस्थित होने का लाभ मिल रहा था और उनके सर्वश्रेष्ठ स्कोर को अंतिम स्कोर माना जाता था। जेएसएससी ने आगे बढ़ाई ग्रेजुएट लेवल एग्जाम की तारीख। Jharkhand लोक सेवा आयोग यानी जेएसएससी ने सामान्य स्नातक योग्यता संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 2021 के लिए ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि बढ़ा दी है। इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवार आवेदन पत्र 21 फरवरी की मध्य रात्रि तक भर सकेंगे। इससे पहले ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि 14 फरवरी 2022 निर्धारित की गई थी। उम्मीदवारों का चयन लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा। Jharkhand लोक सेवा आयोग ने एक विज्ञापन जारी कर दिसंबर 2021 में Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यता संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा के लिए आवेदन आमंत्रित किए थे। जेएसएससी की आधिकारिक वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 15 जनवरी 2022 को शुरू की गई थी। इस भर्ती के माध्यम से विभिन्न पदों की कुल नौ सौ छप्पन खाली पदों को भरा जाना है। दोस्तों, बड़ी खबर है, जल शक्ति मंत्रालय का लक्ष्य 2024 तक देश के हर घर में साफ नल का पानी हो उपलब्ध। जल जीवन मिशन के तहत सरकार ने बुधवार को पाँच दशमलव सात सात करोड़ से अधिक ग्रामीण घरों में नल के पानी की आपूर्ति अधिक से अधिक करने का लक्ष्य रखा है। हालांकि 2019 में जल मिशन कार्यक्रम शुरू होने के बाद से उनकी कुल संख्या 9 करोड़ हो गई है। जल जीवन जल शक्ति मंत्रालय की एक विज्ञप्ति में कहा गया है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के 2024 तक देश के हर घर में साफ नल का पानी उपलब्ध कराने के मकसद को पूरा करने के लिए ढाई साल की छोटी अवधि में और कोविड नाइन्टीन महामारी और लॉकडाउन व्यवधानों के बावजूद मिशन ने पाँच दशमलव सात सात करोड़ से अधिक ग्रामीण परिवारों को नल के पानी की आपूर्ति प्रदान की है। खबरों को माने तो 15 अगस्त 2019 को मिशन की घोषणा के समय 19.27 करोड़ घरों में से भारत में केवल 3.23 करोड़ घरों में नल के पानी के कनेक्शन थे। मंत्रालय ने दावा किया कि प्रधानमंत्री के सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास के सिद्धांत का पालन करते हुए इस छोटी अवधि में अंठानवे जिले, एक हज़ार एक सौ उनतीस ब्लॉक, छियासठ हजार सड़सठ ग्राम पंचायत और एक लाख छत्तीस हजार एक सौ पैंतीस गांव हर घर जल बन गए हैं। कोरोना नियमों की समीक्षा के केंद्र ने दिए राज्यों को निर्देश। केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने सभी राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों को कोविड नियमों की समीक्षा करने के निर्देश दिए हैं। भूषण ने अपने पत्र में अतिरिक्त कोविड 19 प्रतिबंधों की समीक्षा करने, संशोधन करने या उन्हें खत्म करने के लिए कहा है, क्योंकि देश में महामारी लगातार कम होती नजर आ रही है। भूषण ने अपने पत्र में कहा कि राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों को भी दैनिक आधार पर मामलों के कम होने के स्तर, संक्रमण के प्रसार की निगरानी जारी रखनी चाहिए। खबरों को माने तो कोरोना मामले जिस तेजी से नीचे आ रहे हैं, उसे लेकर केंद्र सरकार काफी उत्साहित है, जिसके कारण से ये भी है कि देश की अधिकतर आबादी कोरोना के दोनों टीके ले चुकी है। अब काफी लोग कोरोना वैक्सीन का तीसरा टीका लेने की तैयारी में है या ले चुके हैं। ऐसे में केंद्र सरकार ने राज्यों को सलाह दी है कि वो वैक्सीनेशन संक्रमण की भयावहता को देखते हुए अब फैसले ले, वो लोगों को कोरोना प्रतिबंधों से मुक्त करने की तरफ ध्यान दें। भारतीय रिजर्व बैंक ने निकाली आरबीआई असिस्टेंट की वैकेंसी। भारतीय रिजर्व बैंक में नौकरी पाने का शानदार मौका है। अगर आपने किसी भी विषय में ग्रेजुएशन की डिग्री ली है, यानी आप अगर सामान्य ग्रेजुएट भी हैं, तो आप आरबीआई में यह सरकारी नौकरी पा सकते हैं। बैंक में नौकरी पाने के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए यह सुनहरा मौका है। आरबीआई असिस्टेंट के लगभग एक हज़ार पदों पर भर्ती करने जा रहा है। इसके लिए आवेदन फॉर्म रिजर्व बैंक की वेबसाइट, जी हाँ, R B I dot O R G dot I N पर सत्रह फरवरी 2022 को जारी किया जाएगा। इस भर्ती प्रक्रिया में जो उम्मीदवार चुने जाएंगे, उन्हें देश के विभिन्न शहरों में मौजूद आरबीआई की शाखाओं में नियुक्ति दी जाएगी। कुल 19 शहरों में वैकेंसी निकाली गई है।